गुड मॉर्निंग आज हम लोग लेकर आए हैं कुछ computer के शॉर्ट्स की और कुछ शब्द संक्षेप। और वो इसलिए लाए हैं क्योंकि अभी आप लोग का सी यू ई टी का एग्ज़ाम होने वाला है और Success Rider का सक्सेस सीजन चल रहा है। तो इसमें है क्या कि काफ़ी कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम्स होंगे, आ, जैसे सी जी एल का या थर्ड ग्रेड फोर्थ ग्रेड सभी एग्ज़ाम्स में या सी यू टी के एग्ज़ाम्स में जो उसका जीके है, सामान्य ज्ञान का पत्र है, उसमें computer के इस टाइप के क्वेश्चन हमेशा आते हैं। तो आपको ये जानना ज़्यादा ज़रूरी है कि शॉर्ट की क्या होता है और शब्द संक्षेप क्या होता है। तो अगर आप computer क्लास अगर पहले कहीं किए भी होंगे तो अच्छी बात है, लेकिन ये शॉर्ट्स की काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके परीक्षा के लिए भी और आपके निजी जीवन के लिए भी, क्योंकि अब कोई भी काम बिना computer के संभव नहीं है। तो हम लोग पहले आते हैं short cut key की तरफ। तो शॉर्ट्स की क्या होता है, तो आपके पास जो keyboard होता है उसमें एक बटन होता है सी टी आर एल, जिसको हम लोग बोलते हैं कंट्रोल बटन। तो कंट्रोल बटन में अगर हम कंट्रोल के साथ सी का प्रयोग कर लेंगे, यानी कि दो बटन एक साथ प्रयोग करेंगे, तो हम किसी भी सिलेक्टेड जो टेक्स्ट है उसको कॉपी कर सकते हैं। कोई भी स्क्रीन पे आपको अगर टेक्स्ट दिख रहा है तो उसको हम पहले सिलेक्ट करते हैं और सिलेक्ट करने के बाद कंट्रोल प्लस सी अगर हम करते हैं तो होता है कॉपी। ठीक है, वैसे ही अगर हम सी के जगह पे कंट्रोल प्लस भी कर देते हैं तो क्या होगा, तो आप उस जो कट किया हुआ चीज़ है उसको कहीं पेस्ट कर सकते हैं। आप अक्सर व्हाट्सएप पे या कहीं भी सोशल मीडिया पे कट पेस्ट करते होंगे, लेकिन वहाँ पे ऑप्शन आपको नहीं मिलता है। लेकिन जैसे ही आप computer में आइएगा तो कंट्रोल प्लस भी का यूज कीजिएगा तो आप उसको पेस्ट कर सकते हैं। पेस्ट मतलब समझ ही रहे हैं, वो ब्रश करने वाला पेस्ट नहीं, एक चीज़ को दूसरे जगह पे लगाने वाला पेस्ट। ठीक है, उसके बाद अगर सी के बाद भी हम यूज़ किए, भी के बाद अगर कंट्रोल प्लस हम एक्स यूज करते हैं तो कंट्रोल प्लस एक्स यूज करेंगे तो पेस्ट करने से पहले हमें किसी भी वर्ड को सिलेक्ट करके कट करना होता है। तो कट करने के लिए हम लोग कंट्रोल प्लस एक्स का प्रयोग करते हैं। ठीक है, उसके बाद हम आते हैं कंट्रोल प्लस पी। तो आप अक्सर विद्यार्थी हैं तो आपको अनेक टाइम पे फॉर्म भरना होता है। फॉर्म भरने के बाद आपको एक प्रिंट आउट मिलता है, तो उस जो डॉक्यूमेंट को प्रिंटिंग का प्रोसेस होता है उसके लिए आपको कंट्रोल प्लस पी का प्रयोग करना होता है, C T R L plus P. उससे क्या होगा कि जो भी डॉक्यूमेंट है उसका प्रिंट आप निकाल पाते हैं। अगर उसके जगह पे हम कंट्रोल प्लस एम का प्रयोग करते हैं तो जैसे प्रेजेंटेशन चल रहा है तो उसमें कुछ नए स्लाइड जोड़ना हो तो स्लाइड जोड़ने के लिए हम लोग कंट्रोल प्लस एम का प्रयोग करेंगे। ठीक है, अब आते हैं आगे, तो कंट्रोल प्लस होम। मान लो कि अगर कोई डॉक्यूमेंट है, हम चाहते हैं कि फिर एक एक शुरू से चले जाएं, क्योंकि अगर एक एक लाइन हम जाएंगे तो बहुत टाइम लगेगा, तो उसके लिए हम लोग कंट्रोल प्लस होम एक साथ कर लेंगे तो हम लोग पहुंच जाएंगे डॉक्यूमेंट के शुरुआत में। अब आगे आते हैं इंटर। ये की अक्सर यूज होता है, यानी कि ऐसे इंटर की जो होता है स्पेस के लिए होता है। तो इंटर जब आप कीजिएगा तो डॉक्यूमेंट का जो अगला लाइन है वहाँ आप पहुँच जाते हैं, ठीक है। उसके बाद होता है alt plus F four, alt plus F four. तो इससे क्या होता है कि वर्ड को हम लोग बंद कर देते हैं। अल्ट प्लस एफ फोर अगर हम लोग क्लिक करेंगे, एफ फोर जो होता है वो keyboard के सबसे ऊपर में होता है और अल्ट जो होता है दाईं साइड होता है। तो दोनों को अगर एक साथ प्रेस करेंगे तो वर्ड जो होता है वो बंद हो जाएगा। वैसे ही एफ सेवन ऊपर में होता है, ऊपर का रूप में होता है, तो एफ सेवन को अगर हम प्रेस करते हैं तो वहाँ पे स्पेलिंग एंड ग्रामर लॉन्च हो जाता है। जैसे आप कुछ भी लिखोगे और अगर आप गलत स्पेलिंग कर रहे हो तो नीचे रेड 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 जो है वो आ, साइन आना शुरू हो जाता है। तो एफ सेवन का प्रयोग करने से स्पेलिंग एंड ग्रामर को लॉन्च किया जा सकता है, ठीक है। अब आते हैं शिफ्ट प्लस ट्वेल्थ, तो ये जो है सेव कमांड को चुनता है। तो ये शॉर्टकट्स की थे, दस की थे जो आपके जीवन के लिए काफ़ी उपयोगी हैं, क्योंकि आज के ज़माने में बिना computer का कुछ भी संभव नहीं है, चाहे वो प्रतियोगी परीक्षा हो या आपके दैनिक जीवन का लाइफ स्टाइल। चलिए अब आते हैं शब्द संक्षेप। कुछ शब्द ऐसे हैं जिनको आ, बोला तो काफ़ी लंबे लंबे शब्दों में जाता है, लेकिन उसको संक्षेप में कुछ और कहते हैं। जैसे A L U, A L U आप computer क्लास किए होंगे, ए डी सी ए किए हों, डी सी ए किए हों, चाहे कोई भी computer क्लास किए होंगे, तो ए एल यू का शब्द हमेशा आपको मिला होगा। तो ए एल यू का मतलब होता है arithmetic logic unit, arithmetic logic unit. वैसे ही एक आता है ARPANET, A B P A N E T. तो इसका अर्थ होता है, ये थोड़ा सा लंबा है, इसको आप लिखना जरूर पसंद कीजिएगा और इसको लिख भी लीजिएगा। इसका अर्थ होता है advance research project agency network. तो जो एडवांस रिसर्च होते हैं उस पर जो प्रोजेक्ट पे काम किया जाता है उसको हम लोग A B P A N E T के नाम से जानते हैं। वैसे ही A S C double I, A S C I I, तो ये क्या होता है, तो American standard code for information, America का जो स्टैंडर्ड कोड है इंफॉर्मेशन का, उसको हम लोग A S C I I के नाम से जानते हैं। वैसे ही बी सी सी, तो बी सी सी का मतलब हो जाएगा blind carbon copy, B C C blind carbon copy. वैसे ही बी डी, तो बी डी जो होता है ब्लू रे डिस्क, डिस्क आप समझते ही होंगे, तो डिस्क में जो ब्लू रे होता है उसको हम लोग बी डी के नाम से जानते हैं। अब एक वर्ड आता है BIOS, B I O S, B I O S. तो बायोस का मतलब होता है B for basic, I for input, O for output और एस फॉर सिस्टम, यानी कि बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम को हम लोग बोलेंगे बी आई ओ एस।
अब computer का जो बाइनरी नंबर होता है जिसको काउंट किया जाता है वो बाइट में किया जाता है। तो बी I T क्या है? तो बी I T का अर्थ होता है बाइनरी डिजिट। computer का एक्चुअली है कि computer का जो वर्ड होता है वो बाइनरी नंबर एक्सेप्ट करता है। जैसे अगर अल्फ़ाबेटिकल ए है तो वो ए एक्सेप्ट नहीं करता है, एस के पीछे बहुत सारा बाइनरी डिजिट छुपा होता है। तो बाइनरी डिजिट एक मैथमेटिकल अर्थमेटिकल मीन है, उससे वो करता है, इसीलिए इसको हम लोग बोलते हैं बाइनरी डिजिट। अब आते हैं सीपीयू। तो computer जिस पर आधारित होता है, पूरा डिपेंडेंट होता है, या यूँ कहें कि हार्ट ऑफ computer तो होता है सीपीयू, यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। उसके बाद है सीयू, यानी कि उसको कंट्रोल करने वाला जो यूनिट होता है, तो सीयू का अर्थ होता है कंट्रोल यूनिट। उसके बाद होता है सीडी, जो आ, हम लोग बचपन में आप लोग भी कभी घर में प्रयोग किए होंगे, आ, फिल्म देखने के लिए, मूवी देखने के लिए, या आ, बहुत सारे कार्टून्स देखने के लिए। तो एक सीडी होता है, तो सीडी को हम लोग बोलते हैं कॉम्पैक्ट डिस्क, ठीक है। और एक होता है डीएनएस, तो डीएनएस होता है डोमेन नेम सिस्टम। आज के लिए इतना ही, लेकिन ये चैप्टर आप बहुत ही ध्यान से पढ़ेंगे और शेयर करना नहीं भूलेंगे, क्योंकि आने वाले समय में सीयूईटी से लेकर प्रतियोगी परीक्षाएं आपको देनी है, तो आपको ये प्रश्न याद रखने होंगे। मिलते हैं अगले क्लास में, धन्यवाद।